अस्सलाम वालेकुम grade 6, how are you all? कैसे हैं आप सब? My name is Rida Khalid and I welcome you back to my lesson. Students, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पे रहते हुए तमाम इंग्लिश के वीडियो लेसन्स को देख रहे हैं और उसमें जितने भी टास्क यानी जितने काम मैंने दिए हैं उन सबको आप घर पे बैठ के सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं ओपीई यानी ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश बुक के यूनिट नंबर 8 के बारे में। जल्दी से अपनी बुक्स निकाल लीजिए ताकि हम आज के यूनिट को स्टार्ट कर सकें और आज का लेसन हमारा होगा लेसन नंबर 1। जी Grade 6, सबने अपनी बुक्स निकाल ली? Well done. आज हम बात करने वाले हैं advances in technology. जी जो लफ्ज मैंने बोला है वो है हमारे यूनिट नंबर 8 का टाइटल जिसका नाम है advances in technology. हमें पता है कि टेक्नोलॉजी का मतलब है जितनी भी नई नई रिसर्चेज हो रही हैं उसके बाद जो टेक्नोलॉजी इस तरह की बनाई जा रही है जो कहाँ यूज हो रही है, जो यूज हो रही है मेडिकल में, जो यूज हो रही है हमारी डे टू डे लाइफ में। तो आज हम स्पेसिफिकली जिस advances in technology की बात करने वाले हैं वो होगा मेडिकल टेक्नोलॉजी। जी हम बात करेंगे कि जो टेक्नोलॉजी है यानी नई नई इजादात जो है इंसानों ने, साइंटिस्ट ने जो जो नई इजादात बनाई हैं, हमारे लिए उस रिसर्च का क्या फ़ायदा है, ठीक है, कैसे फ़ायदा दे रही है, इससे रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन टेक्स्ट हमारी बुक में दिया गया है बच्चों, जिसको आज हमने स्टडी करना है। ठीक है, ये तो था बैकग्राउंड नॉलेज, इसका मतलब है कि मैंने आपको बता दिया कि आज हमने क्या क्या पढ़ना है। अब मैं आपको बताती हूँ, मैंने इस लेसन को कहा है lesson number 1, reading a newspaper report. हमें पता है कि जो न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स होती हैं ये क्या होती हैं? हाँ जी, शुक्र है कि आपको याद है, ये होता है सब नॉन फिक्शन टेक्स्ट यानी कि इंफॉर्मेशनल टेक्स्ट। और हमें ये पता होता है कि जो न्यूज़पेपर रिपोर्ट है ये ऐसा एक वाकया है जो अभी रीसेंट पास्ट में हुआ है। तो ये न्यूज़पेपर रिपोर्ट हमने एक न्यूज़पेपर से ली है, ऑब्वियसली हमने यहाँ इसको अपनी बुक में लिखा है ताकि हम इसको स्टडी करें और इसके अंदर की दी गई इंफॉर्मेशन को कॉम्प्रिहेंड कर सकें। ओके, अच्छा, पेज नंबर 172 एंड 174, इन 3 पेजेस के ऊपर ये सारी इंफॉर्मेशन दी गई है। ठीक है, मैंने यहाँ पर बोर्ड पे बच्चों vocabulary भी सारी लिख दी है, वो जो आपके टेक्स्ट के अंदर है और वो जो टेक्स्ट के बाद दी गई है। ठीक है, सारी vocabulary मैंने लिख दी है। मैं आपको साथ-साथ बताती जाऊंगी कि मैंने कौन सी vocabulary का वर्ड किस पेज से लिया है। ओके, अच्छा, हमने रीडिंग करनी है और उसका टाइटल है Egyptian twins doing well after separation, यानी अलहदा होने के बाद। हम उर्दू मीनिंग्स लिख लेते हैं। अलहदगी के बाद सेपरेशन का मतलब है अलहदगी, यानी क्या हो गए दोनों, सेपरेट हो गए। Egyptian twins ऐसे जुड़वा जो कहाँ पैदा हुए थे, इजिप्ट में, यानी मिस्र में। इजिप्शियन से मतलब है मिस्री, यानी मिस्र के रहने वाले, तो हम कह देते हैं मिस्री। मिस्री ट्विंस मींस जुड़वा, डूइंग वेल आफ्टर सेपरेशन, यानी के दो ऐसे ट्विंस थे जो क्या थे, सेपरेशन के वर्ड से समझ आ रही है कि वो शायद जुड़े हुए थे, ठीक है। तो उनकी सेपरेशन मेडिकली कैसे की गई, क्या ऐसे एडवांसेस जो थे टेक्नोलॉजी के यूज किए गए जिससे क्या हो रहा है, दोनों की अब लाइफ सेपरेट लाइफ, जो दोनों ट्विंस हैं सेपरेट सेपरेट अपनी लाइफ क्या कर रहे हैं, पीसफुली बसर कर रहे हैं, गुजर कर रहे हैं, means they are living their life separately. Okay, अच्छा सबसे पहले तो इंस्ट्रक्शन हमारी बुक पे दी गई है, read the newspaper report carefully twice. हमें बात की गई है दो दफा पढ़नी है। वाई, कौन बताएगा क्यों पढ़नी है दो दफा? हाँ जी, ताकि हम क्या कर सके, अंडरस्टैंडिंग हमारी अच्छे हो, तरीके से हो सके और साथ साथ हम क्या कर सकें, रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन आंसर्स। ओके जी, vocabulary यहाँ मैंने कुछ पेज नंबर 172 पे एक वर्ड है कॉन्जॉइंट, पेज नंबर 173 और 174 पे दिए गए जितने भी वर्ड्स थे जो मुझे लगा कि आपको थोड़े मुश्किल लगेंगे, मैंने वो सब यहाँ लिख दिए हैं। सबसे पहला वर्ड है कॉन्जॉइंड, कॉन्जॉइंड, ठीक है, जुड़े हुए, यहाँ आप क्या कहते हैं उनको, जुड़वा, जॉइंड टुगेदर, एक साथ जुड़े हुए। इंट्रीकेट, पेचीदा, बहुत कॉम्प्लेक्स या कॉम्प्लिकेटेड, ऐसी चीज जो किसी के दिमाग में एकदम से समझ नहीं आ सकती क्योंकि वो क्या है, बहुत कॉम्प्लेक्स है। जैसे हम कहते हैं ना, साइंस में हमने पढ़ा है कि ह्यूमन बॉडी बहुत कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, ह्यूमन बॉडी का जो पूरा सिस्टम है उसको एकदम से समझना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अच्छा, इंड्यूस्ड, इंड्यूस्ड मीन्स हौसला अफजाई करना, कैसे, प्रोड्यूस टू ब्रिंग अबाउट, यानी किसी चीज को इंड्यूस कर देना, हौसला अफजाई करते हुए, अप्रिशिएट करते हुए लगा देना, कर देना, किसी चीज का क्या करना, टू ब्रिंग अबाउट कर देना। ओके, ग्रेजुअल, ग्रेजुअल का मतलब है बतदरीज, जिसका मतलब है लिटिल बाय लिटिल। हम कहते हैं ना लिटिल बाय लिटिल इंप्रूवमेंट होती है, ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट होती है। ग्रेजुअली का वर्ड भी आपने सुना होगा, इसका मतलब है एक स्टेप के बाद दूसरे स्टेप पे आहिस्ता आहिस्ता कॉन्टिन्यूटी के साथ आप एक स्टेप से दूसरे स्टेप में जा रहे हैं, ठीक है, उसको कहते हैं ग्रेजुअल। अच्छा, next word is promptly. Promptly फौरी तौर पे, इमीडिएटली का आपने वर्ड सुना है ना, फौरी तौर पे, जल्दी से, बस चुटकी बजाते ही हो जाए कोई काम, तो उसको कहते हैं प्रॉम्प्टली, यानी एट वंस, फौरन से, इमीडिएटली। ओके, यहां तक हमने देख लिए 1 2 3 4 5, 5 वर्ड्स। अब हम देखने वाले हैं बाकी के vocabulary के वर्ड्स।
Next word is pulmonary. हम इसको पढ़ते हैं पल्मोनरी, ठीक है, ओके। रिलेटेड टू लंग्स, यानी ऐसी कोई भी बीमारी, ऐसा कोई भी काम या ऐसी कोई भी डिजीज जो क्या है लंग्स से रिलेटेड है, कोई ऐसा ऑपरेशन है जो क्या है लंग्स से रिलेटेड है, तो हम उसको कहते हैं pulmonary. Okay, next neurosurgeons. Neurosurgeons कौन से होते हैं देख लेते हैं। Surgeons that are specialized in surgical treatment of, हाँ जी, नर्वस सिस्टम। यानी हमें पता है कि हमारा जो प्रॉपर नर्वस सिस्टम है, मतलब हमारे हेड में, हमारे स्कल के अंदर ब्रेन है, नर्वस सिस्टम है, जो कहाँ कनेक्ट हो रहा है हमारी आईज के साथ, हमारे गले के साथ, हमारे बैक ब्रेन के साथ। तो वो जो पूरा एक सिस्टम है उसको कहते हैं नर्वस सिस्टम, जिसको हम कहते हैं हमारा थिंकिंग का थॉट प्रोसेस भी होता है, उसी को कहते हैं नर्वस सिस्टम। तो ऐसे सर्जन्स जो इस तरह की सर्जरीज करते हैं, कैसी, सर से रिलेटेड, स्कल से रिलेटेड, ब्रेन से रिलेटेड, उनको क्या कहा जाता है? ओवरऑल उनको कहा जाता है neurosurgeons. Corneal surgeons, corneal, corneal surgeons कौन से होते हैं जी? Surgeons that deal specially the brain surgery. अब हमने बात की कि कार्नियम, कार्नियम जो क्या होता है, कार्नियम यानी कार्नियल है ना, कार्नियम, कार्नियम मींस ब्रेन की सर्जरी, यानी कि ऐसा, ऐसे डॉक्टर जो स्पेशली क्या डील कर रहे हैं ब्रेन की। एक तो पूरे स्कल की बात हमने की ना, नर्वस सिस्टम की, एक स्पेशल पार्ट है ब्रेन का जिसको डील कौन करता है, कार्नियल सर्जन्स। ठीक है, हमने बात की थी ना स्पेशलाइज्ड सर्जन्स होते हैं, हर एक बॉडी ऑर्गन के लिए स्पेशलाइज्ड सर्जन्स होते हैं, राइट? क्योंकि एक डॉक्टर बहुत सारे ऑपरेशंस क्या करता है, नहीं परफॉर्म कर सकता, क्योंकि हमने क्या बात की थी कि ह्यूमन बॉडी जो है, ह्यूमन बॉडी के ऑर्गन्स और सिस्टम क्या है, बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। ठीक है, अच्छा, fused, last word is fused, to unite और blend into a whole. Unite का मतलब क्या है, जोड़ देना, एक कर देना, यानी फ्यूज्ड का यहां पर मतलब है कि किसी चीज में ब्लेंड कर देना। हम बात कर रहे हैं कि अगर आप बात करें कि किसी एक बॉडी के अंदर कोई एक ऑर्गन फ्यूज किया गया है, ठीक है ना, फ्यूज, तो इसका मतलब है कि वो ऑर्गन इंड्यूस कर दिया है, अंदर लगा दिया है। होल का मतलब क्या है, बॉडी, और ब्लेंड इन क्या कर दिया है, वो ऑर्गन। तो हम कह रहे हैं कि ब्लेंड इन क्या कर दिया है, फ्यूज कर दिया है एक ऑर्गन। ठीक है, अब बच्चों यहाँ तक की vocabulary मुझे लगता है कि आप सबको समझ आ गई होगी, क्योंकि ये बहुत इजी वर्ड्स थे और बहुत सारे ऐसे वर्ड्स थे जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं और सुन चुके हैं। अब आपने क्या करना है, इस वीडियो को करना है पॉज, जल्दी से जाके उस न्यूज़पेपर रिपोर्ट को, इंफॉर्मेशनल टेक्स्ट को जल्दी से पढ़ के मिस रिदा के पास वापस आ जाए, ताकि हम मिलके सॉल्व कर सकें रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चंस। वेल डन स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने इस पूरे के पूरे इंफॉर्मेशनल टेक्स्ट को पढ़ लिया है। ठीक है, सबको समझ आ गई है? वेल डन। अब हमने क्या करना है, अगला पार्ट रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग का।
हम एक बार जानते हैं कि हमने vocabulary जो हमारे टेक्स्ट के बाद भी दी गई थी ना पेज 173 पे, वो भी पूरी कर ली है। अब हमने डायरेक्ट क्या करने हैं? बिल्कुल, अब हमने डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। अच्छा जी, देख लो question number one, explain exactly how the twins were conjoined. हमें ये बताना है कि वो जो ट्विंस थे कहाँ से जुड़े हुए थे। हमने बात की ना कि they were conjoined, they were joined together, कहाँ से जुड़े हुए थे? How rare are the conjoined twins. Rare का मतलब है कितना नायाब है ये काम या कितना कमयाब है, यानी इसकी पॉसिबिलिटी कितनी कम है। कॉन्जॉइंट ट्विंस जो हैं कैसे होते हैं, हम इसके बारे में लिख लेते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको क्या करके बताऊंगी, सिर्फ आपको मैंने बुलेट्स में आंसर्स बताने हैं, आपने पूरा आंसर खुद लिखना है, ठीक है। How the twins were joined, हम लिखते हैं from the back of their heads. हमने बात की थी ना कि कार्नियम सर्जरी जो होती, कार्नियल सर्जन्स ने की थी, तो from the back of their heads they were joined. अच्छा, how rare are the conjoined twins, ये आपकी इस इंफॉर्मेशनल टेक्स्ट के बिल्कुल लास्ट लाइन है। इट्स रिटन के two percent of each conjoined twins. तो हमें पता चल गया कि क्या रेयरिटी है, कितने रेयर होते हैं, टू परसेंट होते हैं कॉन्जॉइंट ट्विंस, यानी पूरी दुनिया में जितने कॉन्जॉइंट ट्विंस है ना, अब ये तो कोई एक नहीं है ना, इजिप्ट के अलावा दुनिया के कितने और मुल्कों में इस तरह की पैदाइश यानी इस तरह की बर्थ हुई है, और उन सब को मिला के टू परसेंट क्या होते हैं, कॉन्जॉइंट होते हैं। इस तरह के ऐसे केसेस जो बड़े अनयूजुअल होते हैं, जिनमें बचने का चांस बहुत कम होता है। कितना चांस होता है? ओनली टू परसेंट। ओके, अब इसका आंसर आपने खुद फॉर्म करना है, मैंने आपको दो मेजर बातें बता दी हैं। अच्छा, question number two, when and where were they born, where was the operation performed. ये कहाँ पे और कब पैदा हुए थे और इनका ऑपरेशन कहाँ हुआ था। पहले हम इन दो बातों के जवाब दे देते हैं। When and where they were born, हम सिर्फ क्या करेंगे, बुलेट लिखेंगे, साउथ ऑफ कायरो, और किस टाइम पे, when, yes, June two two thousand and one में। Where was the operation performed, operation कहाँ हुआ था, यूएस। इससे रिलेटेड बाकी की जो इंफॉर्मेशन है ना कि यूएस में किस जगह पे हुआ था और किसने किया था, ये सब आप खुद पैराग्राफ नंबर टू से देखेंगे। ओके, यहां तक हमने कर लिए दो क्वेश्चन सॉल्व। I hope कि आपने इन दोनों क्वेश्चन के आंसर्स अभी तक ढूंढ लिए होंगे, ताकि हम इस लेसन के एंड पे उनको अपनी कॉपी में यानी नोटबुक में लिख सकेंगे। आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री।
Question number 3, explain what the boys have undergo and why the doctor said that they were doing well. हमने बताना है कि अंडरगो यानी मतलब उन्होंने क्या-क्या बर्दाश्त किया, किस किस अमल में वो रहे, यानी कि वो पूरा जो ऑपरेशन का एक उनके लिए सेटअप बनाया गया था उसके दौरान उन बच्चों ने क्या-क्या फेस किया, ठीक है, किस किस कंडीशन में वो रहे वो बताएंगे। And why the doctor said that they were doing fine, और डॉक्टर्स ने ये क्यों कहा ऑपरेशन के बाद that they were doing fine? Obviously क्योंकि ऑपरेशन क्या था, सक्सेसफुल था। हम सबसे पहले तो ये बताते हैं कि what the boys undergo. हमने ये पढ़ा था कि they went through 27 hours of induced या मेडिकली इंड्यूस्ड कोमा और long surgical hours. Long surgical hours थे। उसके अलावा लिखा हुआ था कि they undergo 7 days of post operative, यानी ऑपरेशन होने के बाद 7 दिन तक किस चीज में थे वो, कोमा में थे। यानी ये जो दो बातें हैं ये आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं, यानी 7 डेज तक वो क्या थे, पोस्ट ऑपरेटिव कोमा में थे। ठीक हो गया। अच्छा, एक तो इंड्यूस्ड कोमा था ना, कौन सा, जब वो मेडिकली इंड्यूस यानी ऑपरेशन के लिए 27 घंटे क्या थे, उनको सुलाया गया था, कोमा में रखा गया था, और उसके बाद क्या हुआ था, 7 days of post operative coma, यानी पोस्ट ऑपरेटिव मींस हाँ जी ऑपरेशन के बाद वाला कोमा, 7 दिन तक वो बच्चे क्या थे, कोमा में थे, ट्रैंक्विलाइज थे, यानी उनको ऐसी मेडिसिन दी गई थी कि वो सोए ही रहे 7 दिन तक। ठीक है, okay. Question number 4, when will the doctors know if the operation has been a complete success? Doctors कब तक बताएंगे कि जो ऑपरेशन है it has been a complete success, यानी एक कंप्लीट कामयाबी के साथ ये ऑपरेशन हो चुका है। तो डॉक्टर्स ने कहा था कि उनकी जो सक्सेस है यानी मेडिकल सक्सेस है, उनकी ऑपरेशन के बारे में जो सक्सेस है वो कैसे पता चलेगी, it will be, हाँ जी, it will be gradual and it will take several weeks, यानी बहुत सारे हफ्ते भी लग सकते हैं, और they said that it can take months. Alright, हमने यहाँ पर तीनों बातें लिख दी हैं, आपने इन सबको मिला के लिखना है एक पूरा सेंटेंस। ओके, अच्छा, question number 5, what dangers and ordeals do the twins face after the operation? कौन से ऐसे खतरे या इस तरह की सिचुएशंस उनके सामने आ सकती हैं आफ्टर the operation? हमने इस बारे में पहले भी थोड़ी सी बात की है कि ऑपरेशन के बाद उनके साथ क्या हुआ। हम इसके बारे में लिखते हैं कि डॉक्टर्स ने हमें कहा था कि they will go through 7 days of पोस्ट ऑपरेटिव यानी ऑपरेशन के बाद वाला जो कोमा था, हमने बात की थी ना कि डॉक्टर्स ने उनको सात दिन तक दवाइयां दे के बेहोश ही रखा था, ठीक है। उसके बाद डॉक्टर ने कहा कि इनको खतरा किस चीज से है? हाँ जी, they have dangers of infection, उनको इन्फेक्शन भी हो सकती है, दोनों को अपनी अपनी जगह। और इसके अलावा क्या हो सकता है? हाँ जी, they are basically infected और we have dangers of post operative यानी ऑपरेशन के बाद वाली क्या चीज? स्वेलिंग, स्वेलिंग ऑफ किस चीज की स्वेलिंग हो जाएगी? ब्रेन, एग्जैक्टली, क्योंकि उनके ब्रेन्स को क्या किया गया था? ऑपरेट करके अलहदा किया गया था। तो उन्होंने कहा है डॉक्टर्स ने कि उनके सर के हिस्से पे यानी ब्रेन वाली साइड पे क्या हो सकती है? स्वेलिंग का खतरा है, ठीक है, ऑपरेशन के बाद वाली। क्वेश्चन नंबर फाइव सबने सॉल्व कर लिया, वेरी गुड। अब हम करने जा रहे हैं एक और question. Question number six, how had the twins been spending their life before the operation? Operation से पहले वो अपनी लाइफ कैसे स्पेंड कर रहे थे, ये बताएंगे हम। अच्छा, what were their future prospects before the operation? Prospect के बारे में हम बात करते हैं कि प्रॉस्पेक्ट का क्या मतलब होता है। प्रॉस्पेक्ट का मतलब होता है उनकी क्या उम्मीद है, यानी उनका क्या एस्पेक्ट है, वो क्या सोच रहे हैं, एक्सपेक्टेशंस का वर्ड आपने सुना होगा, ठीक है। ऑपरेशन से पहले उनकी क्या उम्मीद है कि उनके लिए क्या होने वाला है बाद में, ठीक है। उम्मीद तो पहले होगी ना, बाद में तो क्या होगा, वो होगा जो ऑपरेशन के बाद यानी उनकी लाइफ जिस तरह बेहतर हो जाएगी, ठीक है। तो पहले से क्या होगा, प्रॉस्पेक्ट का वर्ड वहां यूज किया जाता है जहां पर कोई एक अमल होने जा रहा है और उससे पहले आप क्या कर रहे हैं, कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, सो हम पहले इस बात का आंसर लिखते हैं, how had the twins been spending their life before the operation. हम लिखेंगे, हम कुछ एडजेक्टिव्स यूज करते हैं, their lives were miserable, their heads were attached, उनके सर क्या थे, जुड़े हुए थे। तो हम बात करते हैं कि they were always lying down, they were always lying down, they were unable to play और स्टैंड विदाउट हेल्प। अच्छा, ये हमने कर दी तीन कुछ मेजर इस तरह की बातें। अगर आप इसके अलावा भी कुछ लिखना चाहते हैं तो दैट्स टोटली फाइन। अच्छा, what were their future prospect before the operation? क्या लग रहा था उनके पेरेंट्स को कि ये जो बच्चे हैं ऑपरेशन के बाद क्या हो जाएगा इनके लिए, क्या बेहतरी आएगी? Let's write it. They thought, हम यहाँ पे इसका पूरा ही आंसर लिख लेते हैं सेकंड पार्ट का। They thought that their kids, यानी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स की ना, their kids will be healthy and playful after the operation, यानी ऑपरेशन के बाद उनके क्या होंगे बच्चे, बिल्कुल नॉर्मली खेल सकेंगे और क्या होंगे, दे विल बी हेल्दी। तो ये था उनके पेरेंट्स का प्रोस्पेक्ट। ठीक हो गया। तो बच्चों यहाँ तक हमने ये बात सीख ली कि प्रोस्पेक्ट का वर्ड भी कहाँ यूज किया जाता है, हमने ये भी देख लिया और हमने आंसर्स भी लिख दिए तमाम रीडिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चंस के। यहाँ तक हमारा लेसन होता है खत्म। आई होप हम नेक्स्ट लेसन में मिलेंगे जो कि होगा ग्रामर के एक पोर्शन के बारे में। So stay tuned for that. यहाँ तक का काम आई होप कि अब सब बच्चों ने अपनी नोटबुक्स में कंप्लीट कर लिया होगा। Thank you so much for watching today's lesson. हम मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, काम करते रहिए। अल्लाह हाफिज।